The peak sword command अर्थ के ऊपर, जहां पर कर्वस ग्लेव की हंटर किलर टीम अंदर घुसी हुई थी और वो थैनोस का काम पूरा कर रही थी। यहाँ पर स्ट्राइक लीडर बताता है कि Corvus one hunter killer team अंदर है और जल्दी हम स्टेशंस में घुस जाएंगे। लेकिन तभी स्ट्राइक लीडर को एक सोल्जर बताता है कि बाहर देखिए। तभी हम देखते हैं स्वॉर्ड के एजेंट्स को जो खिड़की पर बम लगा रहे थे और बम लगाने के बाद वो वहां से बाहर निकल जाते हैं। यहाँ पर पीक खाली हो चुका था और तभी एजेंट ब्रांड कहती है कि आखिर वो अंदर क्यों आए थे, क्या उन्हें किसी चीज की जरूरत थी, सब स्टेशन के सभी मेन फ्रेम सिस्टम्स को चेक करो। और यहाँ पर उसे बताया जाता है कि कुछ भी गायब नहीं हुआ है। और यहाँ पर एजेंट ब्रांड की बातें सुनते ही साइड रन चेक करने लगता है मेन फ्रेम को। तब वो बताता है कि ये इंटरेस्टिंग है, उन्होंने एक्सेस डाटा को इंक्रिप्ट करने की कोशिश तक नहीं की, यहाँ तक कि उन्होंने रेड लेवल पार्टीशन भी पार नहीं किया, तो वो खुद को इतना लिमिटेड रख के क्या कर रहे थे आखिरकार। तभी वो बाहर देखते हैं कि कुछ अनहोनी उनकी तरफ बढ़ रही थी और तब वो देखते हैं कि the peak की तरफ बहुत सारी शिप्स आ रही थी। The gauntlet gauntlet की ग्रेट हंट में अर्थ काफी हद तक तबाह हो चुकी है। थैनोस के Black order ने, जिसमें से कर्वस ग्लेव और सुपर जायंट ने म्यूटेंट के जीन ग्रे स्कूल को अपने कदमों के नीचे ले लिया है। एटलांटिस पहले ही हार चुका है, जो पहले ही वकांडा से पिट चुका था, और सैंक्टम सैंक्टोरियम में इबोनी माउ ने अपने स्ट्रेटेजिक वॉर के उस पैतरे का इस्तेमाल किया जो कि अर्थ के सॉर्सरी सुप्रीम को तबाह करने के लिए काफी था। उसने अपने गद्दारी भरे शब्द उनके दिमाग में डाले। लेकिन बाकी जगहों पर बात कुछ अलग थी, जैसे कि वकांडा। वकांडा ने अपनी वॉर खुद लड़ी, खुद जीती और ब्लैक ड्वार्फ को हार का मजा चखाया। यहाँ पर न्यूयॉर्क में एवेंजर टावर अभी भी खड़ा था, पूरे डिफेंस सिस्टम को संभालते हुए, और एटिलान के ऊपर ब्लैक बोल्ट किसी का इंतजार कर रहा था। मिडनाइट किंग ब्लैक बोल्ट इंतजार कर रहा था थैनोस के एक सेवक के अराइवल का, और जिस अराइवल की राह वो देख रहा था वो अराइवल हो जाता है। उस शिप से एक स्मॉल शिप बाहर निकलती है और उसमें से निकलते हैं कर्वस ग्लेव, कुछ सोल्जर्स और दो आउटराइडर्स।
सबसे पहले कर्वस ग्लेव आता है उस राजमहल में, जहाँ पर मेडुसा कहती है कि बताओ क्या कहना चाहते हो। तब वो कहता है कि यहाँ पर कोई राजा भी है जिसके बारे में मैंने कुछ कहानियाँ सुनी है, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ पर सभी नन्हे मुन्ने लोग ही रहते हैं जो कि इस छोटी सी और भद्दी सी किंगडम को चलाते हैं। तब मैक्सिमस कहता है कि हमारे राजा ने वो बनाया है जो कि सालों से टिका हुआ है और जहाँ पर दुनिया तबाह हुई एटिलान वहीं पर खड़ा हुआ है। यहाँ पर मेडुसा कहती है कि मेरे हस्बैंड ब्लैक बोल्ट यहाँ के किंग है, लेकिन तुम तुम कौन हो या फिर तुम क्या हो। तब कर्वस कहता है मैं सर्वेंट हूँ अपने मास्टर का, थैनोस, जो कि वर्ल्ड्स का डिस्ट्रॉयर और किंग का ब्रेकर है, और मैं उन पांच में से हूँ जिन्हें कहा जाता है Black order. हमारे मालिक ने हमें नाम दिया कॉलोप्सिडियंस, और अब मैं यहाँ पर कुछ लेने के लिए आया हूँ। तब वो कहती है कि कर्वस तुम्हें चाहिए क्या। तब वो कहता है तुम देख ही चुके हो कि हम पूरी अर्थ के साथ क्या करते हैं और बाकी दुनियाओं के साथ भी, हम सिर्फ मारते हैं, और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि मेरे मास्टर ने मुझे यहाँ पर भेजा है इन ह्यूमन किंग से कुछ सच्चाई हासिल करने के लिए। थैनोस जानता है तुम्हारे सीक्रेट्स, थैनोस जानता है जो कि तुम जानते हो, और हमारे मास्टर की यही डिमांड्स है। तब मेडुसा कहती है तुम हमें वार्न करने आए हो कर्वस ग्लेव, तो फिर मैं तुम्हें पहले ही वार्न कर दूं कि लोग यहाँ पर पहले भी आ चुके हैं इस थ्रोन के आगे अपने धमकियों के साथ और बिना अपनी लाइफ के वापस जा चुके हैं। तब कर्वस कहता है मुझे लगता है कि तुम मुझसे मजाक कर रही हो, क्योंकि तुम मुझे उस चीज़ से नहीं डरा सकती जिसकी मैं आशा लेकर यहाँ पर आया हूँ। तब वो कहती है तुम कहना क्या चाहते हो। तब कर्वस कहता है तुम मुझे उस चीज़ से डरा नहीं सकती जिस चीज़ की मैं चाह रखता हूँ। और वो अपने सोल्जर से कहता है कि इन्हें दिखाओ कि हम मौत से डरते हैं या नहीं। तभी वहाँ खड़े वो सोल्जर्स अपने पास से हथियार निकालकर खुद का गला काट लेते हैं और सभी सोल्जर्स वहीं पर मर जाते हैं। ये देखकर सारे इनह्यूमन्स दंग थे और इनह्यूमन किंग गुस्से में था। तब वो उसकी तरफ देखते हुए कहता है मैं उन पांच में से हूँ जिन्हें तुम डरा नहीं सकते। हाँ तुम ये जरूर कर सकते हो कि तुम मुझे मार पाओ, लेकिन मेरे बदले जो आएगा वो भी यही कहेगा, और हम तब तक आते जाएंगे जब तक हमारा डिजायर पूरा नहीं होता। तब वो पूछती है कि लेकिन वो है क्या। तब कर्वस कहता है कि मेरी लिटिल क्वीन हमें एक ट्रिब्यूट चाहिए। तब वो कहती है कि साफ साफ बताओ तुम कहना क्या चाहते हो मॉन्स्टर। तब वो बताता है वो ट्रिब्यूट होगा सोलह से लेकर बाईस साल तक के सारे इनह्यूमन्स के रिकॉर्ड, और वो चाहिए थैनोस को। तब वो कहती है कि लेकिन वो लोग तुम्हें क्या दे सकते हैं। तब कर्वस चिल्लाकर कहता है कि उनके सर।
तब मेडुसा कहती है कि तुम उन बच्चों को मारना क्यों चाहते हो और हम हमारे बच्चे तुम्हारे सिर्फ इस मैडनेस के लिए दे दे। तब वहां से जाते हुए कर्वस कहता है कि तुम्हारे पास एक दिन है डिसाइड करने के लिए, या तो तुम्हारे सारे लोग मारे जाएंगे या फिर कुछ ही लोग मारे जाएंगे। तब गुस्से से ब्लैक बोल्ट उसकी तरफ देखता है। War in the heavens, deep space, जहां पर लड़ाई तो हो चुकी है लेकिन काउंसिल पूरी तरह से हार चुकी है। पहले काउंसिल को लगा कि कुछ ही लोग हैं जो हमें मारने हैं और वो उन पर जीत हासिल कर चुके थे, लेकिन बिल्डर्स की चाल से वो अनजान थे। उन्होंने पहली फ्लीट तो कंप्लीट कर दी, लेकिन वो उनकी दूसरी चाल से हार गए। उन्होंने वन थर्ड फ्लीट खो दी और इसी वजह से एवेंजर्स और सारे वॉरियर्स को फॉल बैक करना पड़ा। अपनी जान बचाकर वो वहां से भाग निकले। और अभी एग्रीवर्ल्ड के ऑर्बिट में वन प्राइम में, जहां पर एवेंजर्स लैंड करने के लिए परमिशन मांगते हैं और यहाँ पर आते हुए कैप्टन परमिशन मांगते हैं स्मैशर से और यहाँ पर स्मैशर उन्हें परमिशन दे देती है लैंड करने के लिए। और आगे कैप्टन उससे पूछते हैं
क्या कोई और खबर है?
तब स्मैशर कहती है नहीं, लेकिन जब से कैप्टन marvel का कैरियर गायब हुआ है और जब से हमने अपनी वन थर्ड फ्लीट खो दी है, तब से सीआर के नेटवर्क, क्री के ओमनिकास्ट और बाकी सभी वाइड बैंड कम्युनिकेशंस ठप हो चुके हैं। तब कैप्टन कहते हैं
इसका मतलब है कि हम अब अंधे और बहरे दोनों हो चुके हैं। क्या तुम्हारे पास और कोई गुड न्यूज़ है?
तब स्मैशर उस बात को मजाक में टाल देती है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि मैजिस्टर से ओरेकल और मेंटोर दोनों ही बात कर रहे थे। यहाँ पर ओरेकल कहती है कि हमें रीअसेंबल होकर फिर से स्ट्राइक बैक करना होगा और मेंटोर का भी यही कहना था कि हम अपने मेरिट को गिरने नहीं दे सकते। लेकिन तभी उन्हें पता चलता है कि उन पर हमला होने वाला है और तब वहां पर मेंटोर और ओरेकल उन दोनों का कहना था कि अभी हमारे पास वक्त नहीं है, हमें शिप्स लेकर फॉल बैक करना होगा और यहाँ से जल्द से जल्द निकलना होगा। और ओरेकल की बात पर सहमति जताते हुए मेंटोर कहते हैं हाँ, जो शिप्स अभी करंटली अवेलेबल है उनमें से हम रेस्क्यू मिशंस कर सकते हैं। लेकिन तभी मैजिस्टर अपने चेयर से उठते हुए कहते हैं नहीं, मैं उनकी चाल समझ चुका हूँ, वो हमें डरा रहे हैं, भगा रहे हैं और दौड़ा दौड़ा कर मार रहे हैं, लेकिन अब बहुत हो चुका है। सीआर के वॉरियर्स, मैं तुमसे पूछता हूँ कि क्या तुम भागकर मरना चाहोगे या फिर लड़ते हुए, क्योंकि मैं अब से किसी और नाम से जाना जाऊंगा। मैं अब तक ग्लैडिएटर, जो कि सुपर गार्डियन था मैजेस्टर के इस एम्पायर्स का, वो जल्दी विक्टर के नाम से जाना जाएगा, क्योंकि मैं आज विक्ट्री लेकर ही आऊंगा और मैं या तो यहाँ पर मर जाऊंगा या फिर जीतूंगा।
और इतना सुनते ही सारे एम्पायर के लोगों में जोश भर जाता है और वो सभी फाइट के लिए रेडी होते हैं। और तब हम देखते हैं सारे वॉरियर्स सारे एवेंजर्स को उन बिल्डर के शिप्स पर अटैक करते हुए। तब यहाँ पर एक्स निहिलो से वहाँ के लोग यानी कि एम्पायर के लोग कह रहे थे कि तुम्हें ना जाने देने की वजह तुम समझ सकते हो एक्स निहिलो, क्योंकि बिल्डर्स ने तुम्हें बनाया है। तब एक्स निहिलो कहता है हाँ तुम्हारा कहना सही है, लेकिन तुम्हें पता है इस नन्ही चिड़िया को तुम्हें और उन सब गॉड्स को जो बाहर लड़ रहे हैं उन्हें किसने बनाया है। तब हम देखते हैं सभी एवेंजर्स को, सभी एम्पायर के गार्ड्स को, ग्लैडिएटर को, कैप्टन अमेरिका को, thor को लड़ते हुए, जहाँ पर हमें उन लोगों की बातचीत सुनाई दे रही थी जो अंदर शिप में एक्स निहिलो के साथ बात कर रहे थे। उनकी कहानियां सुनी है एक्स निहिलो, तुम्हारी भी अब तक की सारी कहानियां। बिल्डर और गार्डनर्स जो कि ट्रैवल कर रहे थे एक वर्ल्ड से दूसरे वर्ल्ड तक, जो कि इवोल्यूशन के एजेंट्स बन के कुछ खोज रहे थे। हमने ये भी सुना है कि तुमने हमारी रेस को आगे बढ़ाया, तुमने वो पुश दिया जो कि हमारी रेस को आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी था। लेकिन तुम एक बार देखो कि हम क्या बन चुके हैं। तुम अब तक गॉड्स थे, हमें तुम्हारी ज़रूरत थी, लेकिन अब नहीं, क्योंकि अब हम नए गॉड्स हैं। और तब हम देखते हैं इस जंग को खत्म होते हुए, जहाँ पर बिल्डर के एक बॉट के सर को हाथ में लिए मजिस्टर जीत का ऐलान करता है। और यहाँ पर एक्स निहिलो की तरफ देखते हुए वो लोग कहते हैं कि देखो हम जीत चुके हैं, लेकिन एक्स निहिलो बताता है वो देखो वो क्या है। और वहीं पर हम देखते हैं कि एक्स निहिली बिल्डर के बॉट के साथ नीचे जा रहा था उस प्लेनेट पर, और जैसे ही वो लैंड होता है वो कहता है क्या तुम आफ्टर लाइफ में बिलीव करते हो बॉट? तो वो कहता है नहीं, लेकिन अगर मेरे कोड को दूसरे किसी बॉट में डाला जाए तो मैं इटरनली जिंदा रह सकता हूँ। तब एक्स निहिली जो कि लाइफ खुद था वो कहता है लेकिन अगर मैं चला गया तो मैं हमेशा के लिए चला जाऊंगा, और मेरे मास्टर्स का यही कहना है कि मेरी मौत ही उनके जीत के लिए काफ़ी है। तब वो कहता है तो फिर अपने मेकर के डिमांड्स को पूरा करो और अपने लाइफ को ख़त्म करो। तब एक्स निहिली वहाँ पर सोच रहा था कि मुझे याद है ये जो सिंबल है जो मेरे चेस्ट पर है वो कभी लाइफ का मीनिंग हुआ करता था, और इतना कहते ही वो खुद को तबाह कर देता है। इस वजह से एक डार्क लेयर पूरे प्लेनेट को कवर करने लगती है। तब ये देखते ही एक्स निहिलो कहता है नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकता, अब जल्द से जल्द उन लोगों को वहां से बाहर निकालो जो उस प्लेनेट पर है, क्योंकि कुछ अनथिंकेबल होने वाला है उसके बारे में जो तुम सोच भी नहीं सकते।
तब हाइपेरियन और thor दोनों ही वहाँ उस प्लेनेट पर जाते हैं कुछ शिप्स के साथ। और इससे पहले के एपिसोड में मैंने कहा था कि sentry इसमें इंक्लूड है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो मेरी मिसअंडरस्टैंडिंग थी क्योंकि यहाँ पर हाइपेरियन है। येलो कैप देखकर मुझे लगा था कि वो sentry है, लेकिन ऐसा नहीं है। वो दोनों ही उन लोगों को बचाने के लिए वहाँ पर आगे बढ़ रहे थे। बिल्डर्स ने एग्जिस्टेंस से पूरी दुनिया को मिटाने का फैसला कर लिया है, लेकिन इस वजह से वो कई सारे पाप अपने सर चढ़ा रहे हैं। कुछ बेगुनाह लोगों को मारकर, कुछ ऐसे अपराध करके जो कभी माफ नहीं किए जा सकते। एक्स नीली ने अपनी सुसाइड कर ली और एक डेथ पॉइंट क्रिएट कर लिया और पूरे वर्ल्ड को तबाह करने का पाप अपने माथे पर ले लिया। यहाँ पर हम देखते हैं thor को वहाँ पर बचे हुए कुछ बच्चों को उस स्पेसशिप में डालते हुए और वहाँ से ले जाते हुए, लेकिन कुछ शैडोज जो कि स्लो होकर इस पूरे फ्यूचर को तबाह कर रही थी, जो कि इस पूरे प्लेनेट को धीरे धीरे निगल रही थी, उसका क्या? वो तबाही जो इस प्लेनेट पर होने वाली है उसका क्या? लाखों करोड़ों मासूम अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे सिर्फ बिल्डर्स के अपने कुछ पाप की वजह से। ये सिर्फ मौत नहीं थी, ये मौत से बदतर था। ये जीत थी, लेकिन किस कीमत पर? एक साफ झूठ। और एटिलैन, जहां पर ब्लैक बोल्ट सबकी नज़रों से छुपता हुआ एक चेंबर में दाखिल होता है और वो चेंबर जैसे ही खुलता है, ब्लैक बोल्ट अपने हाथ से वो डिवाइस निकालता है जो कि infinity जेम के साइज का था और उसे प्रेस करता है। और उसके प्रेस करने के साथ ही लॉक जॉ इल्यूमिनाटिस के सारे बाकी के मेंबर्स यानी कि Black Panther, Doctor Strange, Mister Fantastic, Hank Pym यानी कि the beast, Namor और आयरन मैन को लेकर वहां पर टेलीपोर्ट होता है। और यहाँ पर आते ही सब लोग पूछने लगते हैं कि आखिर तुमने यहाँ पर क्यों बुलाया हमें। तब किंग ऑफ इनह्यूमन यानी कि ब्लैक बोल्ट कहता है, एटिलैन पर स्वागत है मेरे दोस्तों, या फिर उस जगह पर जो कि एटिलैन से काफी नजदीक है। तब सब लोग ये सोच रहे थे कि आखिर ये नॉर्मल पिच पर बोल कैसे रहा है। तब उसका जवाब देते हुए ब्लैक बोल्ट कहता है कि मेरा भाई मैक्सिमस ये इस सब के लिए जिम्मेदार है, उसी ने इस प्लेस को डिस्कवर किया और एक पॉकेट रियलिटी जनरेट कर दी जिसमें सभी के साउंड्स एक सिंगल पिच तक रिड्यूस हो जाते हैं और इसी वजह से मेरी डिस्ट्रक्टिव वॉइस न्यूट्रलाइज हो चुकी है। और अब तुम लोग ये सोच रहे होगे कि तुम यहाँ पर क्यों हो, तो मैं जानता हूँ और शायद तुम लोग भी। मेरे पास एक सेवक मैसेज लेकर आया एटिलान पर, थैनोस का एक सेवक। तब उसे पूछते हैं कि और उसने कहा क्या? तब वो बताता है कि उसे एक ट्रिब्यूट चाहिए, उसने उसे हमें डिलीवर करने होंगे सोलह से बाईस साल तक के सारे इनह्यूमन्स और इस वजह से हमें ये रिक्वेस्ट माननी होगी और इसी वजह से मैंने तुम लोगों को यहाँ पर बुलाया है।
और एक ड्राइव देते हुए वो मिस्टर फैंटास्टिक को समझाता है कि ये ड्राइव वो है जो कि हमारे आने वाले किंग और क्वींस होंगे। ये वो डाटाबेस है जो कि छुपे हुए इनह्यूमंस तक तुम्हें पहुंचाएगा। तब ब्लैक पैंथर कहता है लेकिन उस ट्रिब्यूट का क्या, उस बारे में तुम क्या करोगे? तब ब्लैक बोल्ट कहता है कि वो ट्रिब्यूट है ही नहीं, वो एक साफ झूठ है, वो छुपाया जा रहा है। थैनोस छुपाना चाहता है सच को, उसे सारे लोगों की ज़रूरत है ही नहीं, उसे सिर्फ एक स्पेसिफिक पर्सन की ज़रूरत है। तब ब्लैक पैंथर कहता है लेकिन किसकी? तब वो कहता है उसे ज़रूरत है एक ऐसे शख्स की जिसे वो किल कर सके अर्थ पर आकर, यानी कि उसके बेटे की। तो इसी के साथ आज का video यहीं पर खत्म होता है। तो आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको video कैसा लगा। साथ ही साथ अगर आपने इससे पहले के वीडियोस नहीं देखे तो नीचे दिए गए हैशटैग का इस्तेमाल करके आप इससे पहले के वीडियोस भी देख सकते हैं, या फिर चैनल के प्लेलिस्ट के जरिए भी, जो कि आपको आई बटन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए thank you friends, enjoy the life, धन्यवाद और जय हिंद।